आज हम ठेले में जो मिलती है वैसी ही दही पूरी बनाएँगे। लुक बहुत अच्छा है, खाने में एकदम टेस्टी है। इसी टाइम पे हम शाम के टाइम पे अगर भूख लगी है, अगर आपके पास चटनी रेडी है और पूरी घर पे रहती है तो ये आप दही पूरी फटाफट बना सकते हो। बच्चे को तो बहुत ही अच्छा लगता है, बड़े को भी अच्छा लगता है। तो यहाँ पे हम वीडियो स्टार्ट करते हैं, पूरा एंड तक देखना। Yummycook में आपका स्वागत है, मैं हूँ Chhaya, वीडियो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैंने बॉईल करके आलू ले लिया है तो मैंने छिलके निकाल दूँगी अभी सारे। तो मैंने यहाँ पे साढ़े सात सौ ग्राम आलू ले लिया है, इसके छिलके निकाल देंगे और इसको क्रश कर देंगे। तो यहाँ पे मैंने सारे छिलके निकाल दिए हैं। अभी इसको मैक्स करेंगे हम तो इसको हम सारे ले लेके मैश कर देंगे। तो ये मैंने मैश कर दिया है। अभी इसके अंदर सूखा मसाला करेंगे तो नमक टेस्ट के हिसाब से डाल देंगे। एक स्पून हम लाल मिर्ची डाल देंगे। दो स्पून हम chaat मसाला डालेंगे ताकि बहुत टेस्टी लगेगा। इसके साथ थोड़ी सी धनिया डाल देंगे और थोड़ा सा हम काला नमक डाल देंगे। इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो फ्रेंड्स, ये मसाला आप ऐसे ही बनाओगे तो बहुत ही टेस्टी बनता है। जनरली इसमें हरी मिर्ची यूज़ करते हैं, लेकिन मैंने लाल मिर्ची डाल के बनाया है। इसके बाद यहाँ पे हम दही रेडी करेंगे तो मैंने ये सुमूल का दही लिया है। हाँ, इससे आपकी जो दही पूरी है वो बाहर मार्केट में जो मिलती है वैसा ही सेम टेस्ट आएगा। तो मैंने यहाँ पे सुमूल का दही ले लिया है। इसमें थोड़ा सा हमने हल्का सा नमक डाल दिया है और थोड़ा सा पानी डाल देंगे। इसमें ज़्यादा हमको पानी नहीं डालना है और इसको मिक्सर की मदद से हम मिक्स कर देंगे। तो यहाँ पे हमको ना तो ब्लेंडर से करना है ना मिक्सर में पीसना है, ताकि ये एकदम बढ़िया से दही पूरी के लिए दही अगर ऐसे ही बनाओगे तो मार्केट में जो मिलता है वैसे ही दही पूरी आपकी बनेगी। तो आप देख सकते हो इतना ही ठीक हमको दही चाहिए। अभी मैंने पूरी ले ली है, ग्रीन चटनी और इमली की चटनी मैंने यूट्यूब चैनल पे डाली है। तो ये मैंने पूरी ले ली है। इसके साथ हम आलू का मसाला पहले डाल देंगे। तो यहाँ पे मैं पहले आलू का मसाला डाल दूँगी। तो सारी पूरी में हम मसाला पहले ऐड कर देंगे। फ्रेंड्स, अगर आप मेरी चैनल पे नहीं हो और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को क्लिक करना ताकि नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास आती रहेगी। और मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करना, कमेंट करना और फ्रेंड के साथ शेयर कर देना। इसके अंदर मैं पहले दही डाल दूँगी, तो दही हम थोड़ी क्वांटिटी ज़्यादा ही लेंगे। तो मैंने एक बार का डाल दिया था, दूसरी बार डाल देंगे। उसके बाद यहाँ पे मैंने खजूर और इमली की चटनी ले ली है, वो इसके अंदर ऐड कर देंगे। उसके बाद इसके अंदर हम ग्रीन चटनी ऐड कर देंगे।
तीखा आप आपके हिसाब से बना सकते हो। अगर आपको ज़्यादा तीखा खाना है तो आप ग्रीन चटनी ज़्यादा डाल सकते हो। एकदम बढ़िया और टेस्टी ऐसे ही बनेगा। इसके ऊपर हम थोड़ी सी भुजिया डाल देंगे और ऊपर से थोड़ा सा मिर्ची डाल देंगे, लाल वाला मिर्ची डाल देंगे और इसके बाद ऊपर से थोड़ी सी धनिया डाल देंगे। तो फ्रेंड्स, एकदम इजी और घर पे आप अगर शाम के टाइम भूख लगी है तो ये आराम से बना सकते हो। Thank you for watching. Bye bye, take care.